Hello eleventh welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज के इस चैप्टर में हम लोग median में Discrete Series करेंगे। इससे पहले वाली वीडियो में हमने median इंडिविजुअल Series से समझा था, आज Discrete Series से समझेंगे। सो Discrete Series आप सभी को पता है क्या होती है। तो गाइस स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो ज़रूर इसे सब्सक्राइब करें फॉर न्यू वीडियोस। आपको बेल आइकन प्रेस करना पड़ेगा एंड आप अपने छोटे से छोटे डाउट मेरे से पूछ सकते हो youtube पर या फिर इंस्टाग्राम पर। मेरी आईडी है Tabitamassey, मुझे मैसेज कर सकते हो या अपने क्वेश्चन की पिक शेयर कर सकते हो, जहां पर भी आप स्टार्ट्स में अटकते हो। तो गाइस सबसे पहले Discrete Series होती क्या है? Discrete Series वो होती है जिसमें हमें x के साथ f भी दिया होता है। x बोले तो जो भी हमारा सीरीज है, जो भी हमारा वेरिएबल है, उसके साथ उसकी फ्रिक्वेंसी भी गिवन होती है। अब हमारा median में सबसे पहला, चाहे median कोई सी भी सीरीज का आप करो, इंडिविजुअल का, डिस्क्रीट का, कंटिन्यूअस का, सबसे पहला रूल क्या होता है कि उसको अरेंज करना किस में, असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में। यहाँ पर ऑलरेडी मैंने उसे असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर रखा है, यानी कि बढ़ते क्रम में। अगर आप अपनी सीरीज को असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज नहीं करोगे, क्वेश्चन गलत हो जाएगा, आंसर गलत आएगा। तो आपको सबसे पहली डिमांड, चाहे कोई सी भी सीरीज है, क्या है डिमांड, उसे असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना। हमने यहाँ पे असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज किया, फ्रीक्वेंसी गिवन थी। अब सेकेंड स्टेप जो होता है वो होता है सीएफ निकालना। सीएफ बोले तो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। कैसे निकलती है, बहुत आसान है गाइस। ये टू है, टू में फोर प्लस कर दो एट, टू में फोर प्लस किया तो सिक्स होता है, ठीक है। और सिक्स में सिक्स प्लस करेंगे तो ट्वेल्व, ट्वेल्व में एट प्लस करेंगे तो ट्वेंटी, ट्वेंटी प्लस टेन थर्टी। इसे हम बोलते हैं क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, ठीक है। अब हमारा median का फॉर्मूला क्या होता है? Median को तो सबसे पहले m और स्मॉल ई से डिनोट किया जाता है। फॉर्मूला क्या होता है, n plus one divided by twelfth item. तो हमारा n क्या होगा, नंबर ऑफ आइटम्स कितनी है गाइस। अगर आप इसका टोटल करोगे तो जो आपका क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी का लास्ट टर्म है दैट इज थर्टी, वही आपका फ्रीक्वेंसी का टोटल होगा। क्यों? क्योंकि हमने ये भी तो इसी को समेशन करके लिखा है, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे थर्टी प्लस वन करेंगे divided by twelfth item, thirty one divided by two, तो ये आ जाएगा गाइस फिफ्टीन पॉइंट फाइव। अब हमारा ये एक्चुअल में median नहीं है, हमें देखना है कि फिफ्टीन पॉइंट फाइव किस में लाई करता है, कहाँ कौन सी जगह पर आता है। तो हमें वो सीएफ में चेक करना होता है। अक्सर बच्चे इस चीज़ में गलती करते हैं कि वो सीएफ में चेक नहीं करते हैं, हमें उसे सीएफ में चेक करना है। अगर आप यहीं तक छोड़ दोगे तो पूरे मार्क्स आपको नहीं मिलेंगे। आपका फिफ्टीन पॉइंट फाइव आपको देखना है, बारह में तो नहीं आता, बारह से ऊपर वाले नंबर में आएगा, तो ट्वेंटी। अब ट्वेंटी के आगे क्या टर्म है x की, ट्वेंटी।
तो ये हमारा median हो जाएगा। median क्या होगा आपका? ट्वेंटी होगा। तो median आप x में से ढूंढते हो। कई स्टूडेंट f की वैल्यू लिखाते हैं जो कि गलत है। median हमें x में से ढूंढना पड़ता है, यानी कि जो भी हमारी Series गिवन होती है। और हमें कैसे पता लगाना होता है? जो भी आपका नंबर आया है उससे बड़ा टर्म। अगर मेरा सेवनटीन आया होता तो भी मैं ट्वेंटी को देखती, एटीन आता तो भी मैं ट्वेंटी देखती। अगर मेरा इक्कीस आता यहाँ पर, यानी कि आंसर इक्कीस, तो मैं उसे थर्टी में देखती। तो इस तरीके से हमें चेक करना होता है। तो फर्स्ट स्टेप आपको Discrete Series में क्या करना है, असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर। सेकंड आपको क्या करना है, सी एफ निकालना है और एक छोटा सा फॉर्मूला है N plus one divided by two eighth item का वो लगाना है और आपका आंसर आ जाएगा। कहीं पर भी कुछ भी दिक्कत हो गाइस पूछ लेना, बहुत आसान सा टॉपिक है। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, continuous Series को करेंगे। Thank you.